घर को स्वर्ग बनाती है नारी, घर की इज्जत होती है नारी, देव भी करते हैं पूजा जिसकी, ऐसी प्यारी मूरत होती है नारी। नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे मुद्दे पर जिस पर ना तो सिर्फ मुझे बल्कि हर इस देश की हर महिला को कहीं ना कहीं गुस्सा ज़रूर आता होगा। जब बात होती है चुनावों की तो यहाँ पर जितने भी नेता हैं वो ऐसी बयानबाजी करते हैं, ऐसे अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं महिलाओं के खिलाफ, जिसको सुनकर ही देश की ही क्या बल्कि विदेश की भी महिलाओं को कहीं ना कहीं हमारे इन नेताओं पर घिन ज़रूर आ जाती होगी। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आज ही का एक मामला आया है सामने, जहाँ पर जय करण गुप्ता जो कि बीजेपी के बीजेपी के हैं और उन्होंने मेरठ में एक जनसभा के दौरान ऐसी बात कही है जिसको लेकर पूरे सोशल मीडिया पर हंगामा मच गया है। उनसे जब पूछा गया कि अच्छे दिन का मतलब क्या होता है, जब उनको बोला गया कि आप आइए और बोलिए मंच पर आकर, तो उन्होंने बोला कि यहाँ पर कांग्रेस के नेता कहते रहते हैं कि अच्छे दिन नहीं आए हैं, लेकिन वो आ, क्या ये चीज़ कैसे कह सकते हैं कि अच्छे दिन नहीं आए हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो जो महिला स्कर्ट पहनकर कभी घूमती थी वो आज साड़ी पहनकर मंदिरों में शीश झुकाती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर सीधा-सीधा उन्होंने प्रियंका गांधी को कहीं ना कहीं घेरे में लिया है और ऐसी भाषा का प्रयोग किया, क्या स्कर्ट पहनने वाली महिला कभी मंदिर नहीं जा सकती है, ये उनका कहने का मतलब था। क्योंकि अगर हम भारत की पॉपुलेशन की बात करें तो आजकल तो सब लोग बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो गए हैं और यहाँ पर स्कर्ट और पहनावे पे आप किसी के क्यों बोलते हैं? आपको ये नहीं पता है कि यहाँ पर अगर फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, तो उसी के साथ-साथ फ्रीडम ऑफ लिविंग भी है। उसको जैसे रहना है वो वैसे रह सकते हैं, वो मंदिर जाए ना जाए, ये उनका मकसद है। वो अगर जाना चाहेंगे तो वो जाएंगे, अगर वो नहीं जाना चाहेंगे वो नहीं जाएंगे। अगर वो छोटे कपड़े पहनकर मंदिर जा रही है तो उस पर आप कमेंटबाजी नहीं कर सकते हैं, और अगर वो साड़ी पहनकर जा रही है तो इस पर भी आप कमेंटबाजी नहीं कर सकते हैं। ये हमारे देश के नेताओं को समझना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ जय करण गुप्ता ही नहीं, उन्हीं की हम क्यों बात करें, अगर हम बात करते हैं उनके अलावा तो मेरे पास ऐसे कुछ सोलह, सिर्फ सोलह, मैंने शायद इन सोलह को अगर मैंने ढंग से पढ़ा है तो इन सोलह कमेंट में आपको ऐसे ऐसे नेता मिलेंगे जिनके बारे में और जो उन्होंने कहा है उसको अगर आप सुन लेंगे तो कहीं ना कहीं आप भी सोचेंगे कि क्या यही हम सीख रहे हैं, क्या यही हमारा देश पिछले सत्तर साल में आगे बढ़ाए। क्या इसी पर हम कहते हैं कि यहाँ पर वुमेन एम्पावरमेंट होनी चाहिए? क्या इसी पर हम ये बात करते हैं कि नहीं भाई, यहाँ पर तो हम अपनी महिलाओं की काफ़ी ज़्यादा इज्जत करते हैं, क्योंकि जब बात आती है कि अपने घर की महिलाओं की इज्जत करने की, तो हम कहते हैं कि हमारे घर की महिलाओं की तो इज्जत है, लेकिन वही हम जो है बाहर जाकर दूसरी महिलाओं पर लांछन लगाते हैं, उनके ऊपर क्वेश्चन करते हैं, उनके कलर पर क्वेश्चन करते हैं। तो आइए आज हम आपको इन्हीं ऐसे ही कुछ नेताओं के बयानों के बारे में बताएंगे और उनसे सवाल भी पूछेंगे कि आखिर उनको इतना हक किसने दिया कि वो महिलाओं के बारे में इस तरह से बात कर पाए। सबसे पहले फिरोज खान जो समाजवादी पार्टी से हैं, उन्होंने कहा कि वो भाजपा महिलाओं के बारे में कुछ नहीं कहना चाहते हैं, क्योंकि भाजपा की महिला अगर रामपुर आकर जो है यहाँ पर सांसद के लिए लड़ रही हैं तो कहीं ना कहीं इससे मनोरंजन हो रहा है लोगों का, इससे लोगों का मनोरंजन होगा और वो अपने संसदीय क्षेत्र से भी लोगों को भेजेंगे यहाँ पर मनोरंजन करने के लिए। तो यहाँ पर सीधा सीधा उन्होंने जयाप्रदा को निशाने पर लिया है। तो यहाँ पर आप अब फिरोज खान से एक सवाल उठता है कि क्या महिला सिर्फ मनोरंजन के लिए है? क्या आपके घर की महिलाएं भी फिर मनोरंजन के लिए ही हैं सिर्फ? आपको ये सोचना पड़ेगा। अगर आप किसी के ऊपर टिप्पणी कर रहे हो तो वही टिप्पणी आपके घर की महिलाओं पर भी हो सकती है। यहाँ पर आप अपनी जब घर की महिलाओं की बात आती है तो आप आक्रोश में आ जाते हो, आप कहने लगते हो कि ये कैसे कह दिया आपने, लेकिन आप जब वही टिप्पणी किसी और के ऊपर कर रहे हो तब आपको ये सोचना चाहिए। इसके बाद अभी हाल फिलहाल में ही न्यूज़ आई थी और हमने भी ये न्यूज़ जो है कवर की थी कि सुरेंद्र सिंह ने ये न्यूज़ चल रही थी कि हो सकता है सपना चौधरी जो है कांग्रेस को ज्वाइन करें, तो इस पर सुरेंद्र सिंह ने कहा था कि अब तो राहुल गांधी को सपना चौधरी से विवाह कर लेना चाहिए, क्योंकि सपना चौधरी का जो पेशा है वही पेशा सोनिया गांधी का भी रहा है। तो ऐसे में आप ये बताइए कि अगर उसका पेशा डांस करना ही है तो वो इज्जत की कमाई खा रही है सर, वो किसी और की कमाई नहीं खा रही है, वो आपके पैसे पर नहीं पल रही है। आप कौन होते हो इस तरह के क्वेश्चन करने वाले? आप महिलाओं की इज्जत अगर आप नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट आप उनके खिलाफ ऐसे अभद्र भाषा का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि सबसे पहले आप एक रिप्रेजेंटेटिव हो देश के, आप एक नेता हो, आपको सौ लोग सुन रहे हैं। अगर आप ही ऐसी भाषाओं का प्रयोग करेंगे तो वो घर पर बैठी जनता भी कहीं ना कहीं आपसे ही सीख रही है। तो कृपया करके प्लीज़ आप लोग इस तरह की भाषाओं का इस्तेमाल करना बंद करें। इसके बाद हम बात करते हैं शरद यादव की, जिन्होंने स्मृति ईरानी के लिए कहा था कि संसद में उन्होंने स्मृति ईरानी को काली कहा था और जब उन्हें स्मृति ईरानी ने टोकने टोका तो वो महिलाओं के रंग की बात ना करें, तो शरद यादव ने भरी सभा में कहा था, मुझे पता है कि तुम क्या हो।
तुम क्या हो से आपका मतलब क्या है? आप सांसद में बैठे हो, सांसद में एक मर्यादा होती है, एक तरीके से आप बात करते हो। यहाँ पर अगर आप पॉलिटिक्स में अपनी मह, जो महिलाएं हैं आप उन्हीं को अगर आप इतना ज़्यादा नहीं सपोर्ट कर पा रहे हो, अगर आप उन्हीं से इतनी बदतमीज़ी से बात कर रहे हो, तो हम कैसे मान लें कि आप देश की महिलाओं के हित में सोच रहे हो? और आप कोई और नहीं हो, आप जेडीयू से हो जो अब बीजेपी के साथ मिलकर गठबंधन में है। तो आप यहाँ पर कभी उनके ऊपर वार कर देते हो और कभी उन्हीं के उप-, उन्हीं के साथ मिल जाते हो। ऐसी कौन सी पॉलिटिक्स आप खेल रहे हो यार? ये तो नहीं चलता है इस देश में और ना ही चलेगा। इसके बाद अगर हम बात करें भाजपा विधायक राम कदम ने, तो उनके अनुसार कोई लड़की शादी के लिए नहीं मानती है तो उसके लिए वो लड़के की मदद करेंगे और लड़की को उठाकर शादी करवाएंगे। मतलब यहाँ पर तो साफ है कि अगर लड़की मना कर रही है तो लड़के को बोलो कि भाई चलो लड़की उठाओ और हम तुम्हारी शादी कराते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी भाजपा का एक स्लोगन है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसकी जगह तो हमें ये स्लोगन कर देना चाहिए कि बेटी भगाओ और बेटी को उठाओ, यही करना चाहिए ना। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यूनियन मिनिस्टर महेश शर्मा की, तो इन्होंने हाल ही में आ, प्रियंका गांधी को लेकर कहा था कि अब तो पप्पू की पप्पी भी आ गई है। तो क्या ये एक यूनियन मिनिस्टर का बयान होना चाहिए? अगर आप किसी पोस्ट पर बैठे हो तो एटलीस्ट अगर आप अपनी इज्जत नहीं रख सकते हो तो उस पोस्ट की तो इज्जत रखो, क्योंकि यहाँ पर महिलाओं पे आप बात तो बहुत करते हो, ये जितने भी नेता हैं महिलाओं पर बात तो बहुत करते हैं, लेकिन जब बात आती है कि असलियत में इनको इज्जत देने की, तो ये कहीं ना कहीं पीछे हटते हुए नजर आते हैं। और ये देखा जाता है कि ऐसी गंदी भाषा का प्रयोग करते हैं जिसको लेकर कहीं ना कहीं सभी लोगों के मन में ये क्वेश्चन उठ जाता है कि क्या यही हमारे देश की पॉलिटिक्स रह गई है, क्या बस यहीं पर हमारे देश की पॉलिटिक्स सीमित हो जाने वाली है। इसके बाद एक और जो शॉकिंग बात मेरे को पता चली वो ये पता चली कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इसमें कहीं पीछे नहीं हैं। उन्होंने भी यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी ने दिसंबर 2018 में विधवाओं को लेकर जो टिप्पणी की थी वो बहुत ही अशोभनीय थी। एक रैली में नरेंद्र मोदी ने कहा था, ये कांग्रेस की कौन सी विधवा थी जिसके खाते में रुपए जाता था। 2018 की ये बात है, जब आप प्रधानमंत्री हो क्या आपको ये बातें कहना शोभा देती हैं? एक प्रधानमंत्री का कुछ ना कुछ लहजा होता है, एक तरीके से आप बात करते हो, लेकिन यहाँ पर एक तरफ आप कहते हो कि बेटियों को सुरक्षित रखना है, जब आप खुद ही ऐसी बातें कर रहे हो तो कौन सी बेटी इस देश में सुरक्षित रह सकती है? अगर हमारे नेता ही ऐसी बात करें जो हमारे देश के रिप्रेजेंटेटिव कहलाते हैं, तो यहाँ पर कौन सी लड़की सुरक्षित महसूस कर सकती है या सम्मानित महसूस कर सकती है, ये सोचने वाली बात है। इसके अलावा एक और बात अगर नरेंद्र मोदी जी की ही बात की जाए तो उन्होंने कहा था, जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब उन्होंने शशि थरूर के रिश्ते पर सवाल करते हुए सुनंदा पुष्कर पर निशाना साधा था। उस समय सुनंदा पुष्कर को 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड कहा गया था। ये नरेंद्र मोदी जी के खुद के बयान हैं जो उन्होंने दिए थे। यहाँ पर बहुत चीज़ें समझने की ज़रूरत है अब कि हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं जहाँ पर बात होती है विमेन एम्पावरमेंट की, जहाँ पर बात होती है कि आज महिला बहुत ज़्यादा सशक्त है, लेकिन जब हम वही महिलाओं की बात करते हुए अपने स्पीचेस और रैलियों में उनकी बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हम ये भूल जाते हैं कि वहाँ पर भी हमें एक मर्यादा को रखना चाहिए, एक महिला की इज्जत करनी चाहिए। और महिलाओं की इज्जत ही क्यों, अगर आप एक लहजे में बात करोगे, एक साफ सुथरे लहजे में बात करोगे तो कहीं ना कहीं ये चीज़ देखने को मिलेगी कि हाँ, हमारा देश भी अब प्रगति कर रहा है। क्योंकि एजुकेशन से सिर्फ आप पढ़ाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर दूसरों की रिस्पेक्ट करना और भी चीज़ें हैं जो आपको एजुकेशन नहीं सिखा सकती, ये आपको खुद सीखना पड़ता है। तो ऐसे में ये जो जितनी भी चीज़ें हमारे पॉलिटिशियंस करते हैं, एक दूसरे के ऊपर गंदी भाषा का प्रयोग करना, क्या वो अब रैलियों में ख़त्म नहीं होना चाहिए? ये आप हमें बताइए, क्योंकि यहाँ पर जब हम देखें तो हमें ये पता चला कि एक बार नहीं बल्कि हज़ारों बार और हर लोकसभा चुनावों में ऐसा ही होता आया है कि एक महिला की इज्जत, एक महिला के रंग, एक महिला के रूप पे जो है हमेशा ही हमारे नेताओं ने सवाल उठाए हैं। तो इस पर आप हमें ज़रूर कमेंट कर कर बताइए कि इस पर आपकी क्या राय है। और इसके लिए आप हमारे चैनल में जाकर इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल को देखते रहिए और यहाँ पर आपको सारी लोकसभा चुनावों से जुड़ी हुई खबरें मिलेंगी। लेकिन यहाँ पर प्लीज़ आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि क्या महिलाओं के साथ ऐसे व्यवहार होना चाहिए, क्या उनके लिए इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल होना चाहिए या नहीं। धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।